हेलो, गुड मॉर्नी ओल उफ यो, सभी प्यारे साथियों को मेरा प्यार बरे नमस्कार, मैं विविक कुमार, मेरे अपने चैनल यूवी कमपेटिसंस, मैं आप सभी का स्वागत करता हूँ, दोस्तो रोजना की तरह मैं लेकर हजीरू, डेली करंट पेर्स जी के, आज 18 2020 के करंट पेर्स की हम बात करते हैं, यह हमारा करंट पेर्स का डोज 13, यानकि 13 डोज है, साथियों कंटिन्यू करंट पेर्स के लिए, यदि आपने हमारा चैनल, यूवी कमपेटिसंस, सब्क्राइब नहीं किया है, तो यूवी कमपेटिसंस चैनल को सब्क्राइब करें, और साथ ही बैल आइकन दबाना ना भूले, जिससे आपको हमारे द्वाराद दिये के अपडेट्स के नोटिफिक्शन मिलते रहे हैं। इसके साथ ही साथ मैं अनकेडमी एप पर एजुकेटर हूँ, मेरे द्वारा राजस्तान जीके और मेकनिकल इंजिनेरिंग पढ़ने के लिए अनकेडमी एप पर मुझे फॉलो करें, अनकेडमी एप पर फॉलो करने का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्किप्शन में मिल जा से, निम्ण में से महाराष्ट सरकार ने किस रेल्वे इस्टेशन का नाम बदलने के प्रस्ताओ को मंजुरी दिये हैं, Option A, Mumbai Central Station, Option B, Andheri Station, Option C, Mumbai Bandra Station, Option D, Nagpur Station महाराष्ट सरकार ने, जो महाराष्ट की राज्य सरकार ने, Mumbai Central Railway Station का नाम बदलने की घोशना किये तो Option A is right answer, Mumbai Central Station, साथियो, Mumbai Central Station का नाम बदल कर, संकर सेट Mumbai Central Railway Station रखा जाएगा इसके रखने को प्रस्ताओ को महाराष्ट सरकार ने मंजूरी दे दिये और इस प्रस्ताओ को महाराष्ट राज्य सरकार ने, रेल मंत्राले के साथ भी साजा किया है इसका लावाज जो बात करते हैं नाना संकर सेट कौन था, तो नाना संकर सेट महाराष्ट्रियन, परभुपकारी और सिच्छावित थे जिन्होंने मुंबई के विकास में बहुत योगद्यान दिया था वो एक एस फैले बारतिय थे, जिन्हें बॉंबई की ततकाले इन विदान परिश्द के लिए नामित किया गया था नेक्स्ट, कॉस्टन संक्या दो बारत सरकार ने COVID-19, कोरोना वाइरस के लिए कितने मिलियन डॉलर आपातकाले निदी जारी किये इमर्जेंसी फंड जारी किया है, कोरोना वाइरस के लिए ओप्शन A 5 मिलियन, ओप्शन B 10 मिलियन डॉलर, ओप्शन C 15 मिलियन डॉलर, ओप्शन D 20 मिलियन डॉलर और इसका राइट आंस्वर है भारत सरकार, प्रदान मंत्री नरेंद्र मोधी ने कोरोना वाइरस के लिए 10 मिलियन डॉलर आपात काली निदी जारी की है बारत ने दक्षिन एसे चेत्रिय सहयोग संगठन सार्क देशों के लिए डॉक्टरों और विशेशकों की एक त्वेरित प्रितिग्रिया टीम को भी एक साथ रखने की योजना बनाई है इसके अलावा बारत ने कोरोना वाइरस से निपटने के लिए एकी करत रोग निगरानी पोर्टल IDSP का सुझाओ दिया जिसका उपियोग वर्तमान में संक्रमित रोगियों का पता लगाने और संपर्क ट्रेजिंग के लिए किया जा रहा है दोस्तो WHO World Health Organization ने कोरोना वाइरस को महामारी गोसित किया है महामारी एक ऐसी बिमारी होती है जिसका किसी देश के पास कोई इलाज नहीं होता है किस इंस्योरेंस कंपनी के साथ भारतिय एकॉमर्स कंपनी फिलिपकार्ट ने अपने ग्राकों के लिए व्यापक बीमा माधान कंप्रेंसिव इंस्योरेंस सोलुशन बेचने के लिए करार किया है option A max life insurance, option B bhajar life insurance, option C life insurance of India और option D agon life insurance इसका right answer है फिलिपकार्ट ने किस के साथ करार किया है किस के साथ MOU sign किया है या tie up किया है agon life insurance के साथ तो इसका right answer है option D agon life insurance और यह करार उन ग्राकों को लक्षित करता है जो 10 लाग रुपे तक की बीमा रासी के साथ तुरित डिजिटल नीतियो इंस्टेंट डिजिटल पॉलिसीज की मांग कर रहे है इसके लावे इस्टाइब का जो उद्देश से क्या है इस्टाइब का उद्देश से है जीवन भीमा पॉलिसियो के बारे में ग्राकों की धारणा को बदलना है क्योंकि ग्राकों को लगता है कि ये लंबी और मुश्किल अवधी और गल्त बिक्री सहीत महंगा और बोजिल है नेक्स्ट कौसन संक्याचार अभी हाल ही में वयवरद मल्यालम कवी और विद्द्वान पुतु सेरी रामचंदरन का निदन हो गया है उनकी पहली कवीता ओनान नयव ठयू कटम कप प्रिकासित की गई थी आप्सन ए वर्स 1930 में आप्सन बी वर्स 1944 में आप्सन C वर्स 1944 में आप्सन D वर्स 1954 में तो इसका राइट आंस्वर है वर्स 1944 में आप्सन B इस राइट आंस्वर वर्स 1944 जो रामचंदरन है उनकी काववे रचना केरल के प्रारंबिक इतियास के साथ साथ प्रारंबिक और मद्ध्य युगीर मल्यालम भासा के गैन अध्यन पर केंडरित थी रामचंद्रन ने अपने जीवन में विबिन भूमिकाय निभाई जैसे एक सिछक के रूप में कवी के रूप में लेखक के रूप में और साथ ही साथ उन्होंने राजनितिक कारेकरता के रूप में भी कारिये किया था उन्हें उनके अटक प्रियासों के लिए भी जाना जाता है जिसके कार्ण 2013 में मल्यालम को अंतत है केंदर सरकार द्वारा एक सास्त्रिय भासा के रूप में माननेता दे दी गई थी किस मुख्य मंत्री की जीवनी पर आधरित किताब है इसका राइट आंस्वर है एन एक्स्टा ओडनरी बायोग्राफी और मनोहर पारिकर पर आधरित है तो यह मुख्य मंत्री मनोहर पारिकर की जीवनी पर आधरित है और इस पुस्तक का सै लेखन दिगज पत्रकार सद्गुरू पाटिन और माया बुसरन नाग दे करने किया है इस पुस्तक का प्रकासन पैंग्विन रेडमर हाउस इंडिया द्वारा किया जाएगा इसका लावा बात की जाए तो मनोहर पारिकर दोजार चोदे से दोजार सत्रे तक बारत के रक्षय मंत्री के रूप में रहे और उन्हें चार बार गोवा के मुख्य मंत्री की भूमी का निभाई है नेक्ट कौसन संग्यच्छ है चमेली देवी जैन पुरुसकार किस छेत्र में उतकर्ष्ट कारे करने वाले लोगों को प्रदान किया जाता है उप्षन ए पत्रकारिता, उप्षन भी समासेवा, उप्षन सी सिक्ष्या, उप्षन डी राजनितिक इसका राय टांसर है उप्षन ए पत्रकारिता के छेत्र में चमेली देवी जैन पुरुसकार प्रदान किये जाते है और चमेली देवी जैन एक महान सोतंतरता सेनानी और सामुदाईक या समाज सुधारक थी चमिली देवी जैन पुरुसकार एक वार्षिक पुरुसकार है जिसे 1981 से पत्र करता है कि छेतर में उतक्रष्ट पुरुसकार करने वालों के लिए प्रस्तुत किया जा रहा है तो इसका right answer है option ने पत्रकारता के छेत्र में चमिली जैन देवी जैन पुरुषकार दिये जाते हैं इस वर्स जो वर्स 2020 में देवायर की पत्रकार आरफा खानम, सेरवानी और रोहनी मोहन नामक एक सौतंतर पत्रकार को इस पुरुषकार के लिए चुना गया है आरफा जो है उनको कस्मी रोत उत्तर प्रदेश से रिपोर्टिंग के लिए पुरुषकार चुना गया है जबकि रोहनी को असम्मे एनर्सी पर खोजी कवरेज के लिए सम्मानित किया गया है नेक्स्ट, कौसन संक्या साथ निमल्लिकित मैं से कौन सा देश, सभी वित्तिय बाजारों को निलंबित करने वाला दुनिया का पहला देश बन गया है उप्सन ए भारत, उप्सन भी जापान, उप्सन C फिलीपिन्ज, उप्सन D अस्ट्रेलिया और इसका राइट आंसवर है उप्सन C फिलीपिन्स 17 मार्च नार्ज को एनिश्टित्काल के लिए बंद कर दिया गए जब कि मुद्रह और बांड व्यपार निलम्बित कर दिया गया वित्य जो बाजार है उनको निलम्बित करने का निईंघर को उनवायरस महामारी चलते लिए गया' था जबकि महां के बैंक को कह रहे हैं कि यह जो निर्णे है यह वो पारियों के कारण लिया गया है नेक्स्ट कौसन संक्या आठ निम्ण में से कौनसी पैरा मिलेक्टरी बल आधित्य मैता फाउंडेशन के साथ मिलकर साइबर ऑप्रेशन, आर्टिफिशिल इंट्रिजेंस और पैरा स्पोर्ट सहीत विभिन कोशलों में अपने अंगों को खोने वाले अपने सेनिकों को प्रक सिक्षित करेगा, ओप्शन A BSF, Border Security Force, ओप्शन B CISF, Central Industrial Security Force, ओप्शन C CRPF, Central Reserve Police Force, ओप्शन D ITBP, इंडो तिब्बत बटालियम फोर्ट, दोस्तो, पैरा मिलेक्टरी फोर्ट में जो लोग, Cyber Operation, Artificial Intelligence और पैरा स्पोर्ट में घायल हो जाते हैं, या अपने अंग खो देते हैं, उनको प्रिसिक्षित करने के लिए आधित्य मैता Foundation के साथ करार किया गया, समझोता किया गया है, और ये समझोता किया है, CRPF ने Central Reserve Police Force, केंद्रे रिजवर पुलिस बलने, केंद्रे रिजवर पुलिस बल अपने जो सेनिक है, उनको प्रिसिक्षित करेगा NGO, आधित्य मैता Foundation के साथ, तो इसका राय टांसर है, अपसंसी CRPF, और इस समझोता किया है, ऐसे कर्मियों के लिए नए आउसर पैदा करना है, जो बल का अभिन अंग बने हुए है, नेक्स्ट, कोशन संक्या 9, अभी हाल ही में जाने मानें, बॉलिवुड अभी निता, इम्तियाज खान का निदन हो गया है, वैकिस अभी निता के भाई थे, option A, अमजद खान, option B, सारुक खान, option C, सलमान खान, option D, आमीर खान, और इसका right answer, option A, अमजद खान के भाई थे, इम्तियाज खान, दोस्दों, अमजद खान वोई सौले वाले गवर हैं, जिन से सभी परिशित हैं, और इनके भाई, इम्तियाज खान को यादो की बारात, दर्मात्मा, दयावान और नूर जहां, जैसी फिल्मों में सांदार अभी नेता होने के साथ, निर्देशन से भी जुड़े थे, जिन्नोंने हाल चल प्यारा दोस्ट जैसी लौकपिरिय फिल्मों से जुड़े होए थे, नेक्स्ट, कौसन सग्या 10, विबिन सरकारी नौकरियों के लिए 2021 से लागू होने वाली नई भरती प्रणाली के संदर्व में CET का क्या मतलब है, A. Common Entrance Test, B. Common Eligibility Test, C. Common Education Test, और Option D. Compulsory Eligibility Test, इसका राइट अंस्वर है, CET मतलब Common Eligibility Test, दोस्तों, Common Eligibility Test, एक सामान्य पातरता परिक्षा होगी, क्योंकि 2021 से आयुजित की जाएगी, यह कार्मिक, लोख, सिकायत और पैंसन मंत्री जितेंदर सिंग ने इसपष्ट कियाएगी, Railway, Bank और केंदर सरकार की नौक्रियों के निशले इस्तरों के लिए, 2021 से एक समान परिक्षा, Common Eligibility Test, CET आयुजित की आजाएगा, और केंदर इस ओनलाइन परिक्षा का संचालन करने के लिए, एक स्वायत्ते राष्टिय बर्ती एजन्सी, NRA की स्थापना करेगा, RRB, Railway बर्ती बोर्ड और IBPS, Banking वाली परिक्षा है, आयुजित की जाएंगी, उनको replace किया जाएगा, CET के द्वारा, यानि कि पहले यह जो परिक्षा है, SSC, RRB, IBPS करवाता है, जिन परिक्षाओं का भी हाली में, वह परिक्षा है 2021 से CET के अनुसार होंगी, common eligibility test के नुसार होंगी, तो सात्यों यह ताज का मुक्खे समचार जो कि आपका current affairs है, यह आपके सबी exams के लिए important है, तो please like, comment, share and subscribe UV competition channel, और साती सात हमाने Academy, Instagram और Facebook पर भी follow करना ना बोले, थैंक्यू सो मच, धन्यवाद, आपका दिन सुबो,